Good evening students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में त्रिपुरी के कलचुरी वंश का इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये जो टॉपिक है ये एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः आपको वीडियो को बार-बार देखना चाहिए, ध्यान से देखना चाहिए। और यदि आप लोगों के पास कोई सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं त्रिपुरी के कलचुरी वंश का इतिहास। कलचुरी वंश के इतिहास में त्रिपुरी का डाहल कलचुरि वंश का सबसे महत्वपूर्ण वंश था। इसने मध्य भारत पर तीन शताब्दियों तक शासन किया था। इस कलचुरी वंश का पहला राजा कोक्कल प्रथम था, जो संभवतः है 845 ईस्वी में गद्दी पर बैठा। उसका अपना कोई लेख तो नहीं मिलता, किंतु उसके उपलब्धियों के विषय में हम उसके उत्तराधिकारियों के लेखों से जानते हैं। उसके जो उत्तराधिकारी हैं और उत्तराधिकारियों को जो जो लेख हैं वो देखिएगा। इनमें युवराज देव का बिलहरी तथा कर्ण के बनारस लेख उल्लेखनीय हैं। पता चलता है कि वह अपने समय का शक्तिशाली सेनानायक था। उसने कन्नौज के प्रतिहार शासक भोज तथा उसके सामंतों को युद्ध में पराजित किया। बिल्हारी लेख में कहा गया है कि समस्त पृथ्वी को जीतकर उसने दक्षिण दिशा में कृष्णराज तथा उत्तर दिशा में भोज को अपने दो कीर्ति स्तंभों के रूप में स्थापित किया था। बनारस लेख में कहा गया है कि उसने भोज, बल्लभराज, चित्रकूट, भूपाल, हर्ष तथा शंकरगण नामक राजाओं को अभयदान दिया था। यहाँ भोज से तात्पर्य प्रतिहार शासक भोज तथा कृष्णराज से तात्पर्य राष्ट्रकूट कृष्ण द्वितीय से है। हम निश्चित रूप से तो नहीं कह सकते कि इन दोनों राजाओं को उसने किसी युद्ध में जीता था अथवा वे उसका प्रभाव मात्र स्वीकार करते थे। हर्ष, चित्रकूट, भूपाल एवं शंकरगण की पहचान का पता नहीं कि वो कौन थे, ठीक है। तुमाण वंशीय पृथ्वीदेव के अमोदा लेख में वर्णित है कि कोकल ने कर्नाट, वंग, कोंकण, शाकंभरी, तुरुष्क तथा रघुवंशी राजाओं को जीता था। इन सभी विजयों के फलस्वरूप वह अपने समय का शक्तिशाली शासक बन बैठा था। उसने चंदेल वंश की राजकुमारी नट्टा देवी के साथ अपना विवाह किया तथा राष्ट्रकूट वंश के कृष्ण द्वितीय के साथ अपनी एक पुत्री का विवाह किया था। इन संबंधों के परिणाम स्वरूप उसने अपने साम्राज्य की पश्चिमी तथा दक्षिणी पश्चिमी सीमाओं को सुरक्षित कर लिया था, ठीक है। तो देखिएगा, वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।